बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो बेटा हमारा टॉपिक है वो 10th Chemistry के चैप्टर नंबर ट्वेल्व का है जी। उसके पेज नंबर 81 से ये चैप्टर स्टार्ट होता है, इसका लेक्चर 1 है। ये चैप्टर अबाउट Hydrocarbons, जैसा कि आपने 9th Chemistry में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की डेफिनेशन पढ़ी थी, वो थी जी branch of chemistry that deals with study of hydrocarbon and their derivatives. तो ये इस पूरे चैप्टर में हम Hydrocarbons की स्टडी करेंगे कि Hydrocarbons क्या होते हैं, किस तरह वो प्रिपेयर होते हैं, किस तरह वो दूसरे जो कंपाउंड्स के साथ रिएक्ट करते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, उनके यूजेस क्या हैं, तो पूरी डिटेल पढ़ें। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आते हैं हमने हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन जी ये दो लफ्ज़ों से मिलकर लफ्ज़ बना है हमारे पास। जैसे एक एलिमेंट है जी हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और दूसरा क्या है जी कार्बन। तो ये हाइड्रोजन का जो है ये वाला लफ्ज़ हटा दिया जाता है और इसको इसके साथ ज्वाइन कर दिया जाता है, यानी ये बन जाता है हाइड्रोकार्बन। इसका मतलब ये है कि जी हाइड्रोजन और ये कार्बन का कम्बिनेशन। तो क्या डेफिनेशन है जी, hydrocarbon are those compound, hydrocarbon वो कंपाउंड हैं विच आर मेड अप, जो कि बने होते हैं ओनली, सिर्फ और सिर्फ किससे, कार्बन एंड हाइड्रोजन एलिमेंट्स, जिसके अंदर सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन एलिमेंट हो, वो वाले क्या कहलाते हैं, हाइड्रोकार्बन। एग्जाम्पल जैसे हमारे पास हमारे घरों में हम जो सुई गैस इस्तेमाल करते हैं, दैट इज़ मीथेन गैस, इसका फार्मूला जी सी एच फोर। देखें ये सी एच फोर जो कंपाउंड है मीथेन गैस है, ये सिर्फ दो किस्म के कंपाउंड्स, एलिमेंट से मिलकर बना है, एक कार्बन दूसरा हाइड्रोजन। हाँ, नंबर ऑफ एटम डिफरेंट हो सकते हैं, नंबर ऑफ एटम की तादाद कम या ज़्यादा हो सकती है, लेकिन ये कंडीशन है कि इसमें सिर्फ कार्बन और क्या होंगे, हाइड्रोजन। तो हम दोबारा देखते हैं जी, hydrocarbon are those compound which are made up of only carbon and hydrogen elements is called hydrocarbon. एक और शॉर्ट क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि why hydrocarbons are regarded as parent organic compound, कि जी जो Hydrocarbons हैं उनको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में या ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के पेरेंट्स क्यों कहा जाता है। पेरेंट्स से मुराद ये होती है जिससे कोई चीज़ आगे हो, जैसे हमारे वालिदैन हैं, हम उनकी औलाद हैं, फिर हमारी आगे औलाद। इस तरह ये जो हाइड्रोकार्बन होते हैं इससे बहुत सारे ज़्यादा दूसरे कंपाउंड बनते हैं। कहता है बिकॉज अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड, जो दूसरे ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं आर कंसीडर्ड, कंसीडर किए जाते हैं टू बी डिराइव्ड फ्रॉम देम, वो इनसे ड्राइव होते हैं, इनसे बनते हैं।
बाय द रिप्लेसमेंट, किस तरह रिप्लेस करने से, यानी चेंज करने से, कैसे, one or more hydrogen atom, एक या एक से ज़्यादा हाइड्रोजन एटम्स की जगह कोई और एलिमेंट आ जाएगा, बाय अदर एटम, दूसरे एटम से, आर ग्रुप ऑफ एटम, या कोई और ग्रुप उसकी जगह चेंज हो जाता है। मिसाल के तौर पर कि ये इनको पेरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड इसलिए कहा जाता है कि इनके अंदर हाइड्रोजन की जगह पर हम कोई और एलिमेंट ला के, कोई और कंपाउंड ला के या कोई और ग्रुप के साथ चेंज करके एक नया कंपाउंड बना लेते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे पास ये मीथेन गैस है सी एच फोर, जब इसको हम क्लोरीन के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो क्या होता है, यहाँ से ये चार हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन यहाँ से रिप्लेस हो जाता है, यानी एक हाइड्रोजन निकल जाता है, उसकी जगह पर एक क्लोरीन ले लेता है आखिर वो, और वो जो यहाँ से एक हाइड्रोजन रिमूव हुआ और एक क्लोरीन बचा हुआ है, ये मिलकर बना देते हैं जी एच सी एल। इस तरह अब हम कह सकते हैं सी एच फोर जो है वो पेरेंट जो था, पेरेंट ऑर्गेनिक था किसके लिए, इस मिथाइल क्लोराइड के लिए, C H three C L के लिए। इसी तरह हमारे पास ये C H two double bond C H two जो है इथीन की एग्जांपल है। इसके साथ जब हाइड्रोजन एडअप होती है तो ये दरमियान से जो डबल बॉन्ड है वो सिंगल में कन्वर्ट हो जाता है। मिसाल के तौर पर ये बन जाता है जी C H three single covalent bond C H three. इसी तरह हमारे पास ये इथाइन है C H triple bond C H, इसमें जब ब्रोमीन ऐड करते हैं तो ये कार्बन कार्बन और ये जो है ब्रोमीन ब्रोमीन, इधर भी ब्रोमीन, इधर भी ब्रोमीन, इस तरह जो है, मतलब कहने का ये कि ये वाला जो है हमारा मेन पेरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इससे फिर और कंपाउंड बनते जाते हैं। यही वजह है कि हम इनको पेरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कहते हैं हाइड्रोकार्बन्स को। जी आगे हमने टाइप्स ऑफ हाइड्रोकार्बन के बारे में कि हाइड्रोकार्बन की कितनी टाइप्स हैं। इसकी दो मेन टाइप्स हैं, open chain hydrocarbon, close chain hydrocarbon. Open chain से मुराद यहाँ ओपन चेन जिसका पहला और आखिरी जो कार्बन है वो आपस में जुड़े हुए ना हो। जैसे हमारे पास ये कार्बन चेन है जी, ये C H three, C H two, C H two, देखें इसकी फर्स्ट कार्बन और लास्ट कार्बन आपस में जॉइंट नहीं है। ये पहला कार्बन है, ये इसका आखिरी कार्बन है, आपस में जुड़े हुए नहीं है। क्लोज में क्या होगा, ये आपस में जुड़े होंगे। मिसाल के तौर पर जैसे हमारे पास ये है, ये देखें ये क्लोज हैं, ये चारों कार्बन जो है आपस में जुड़े हुए हैं कोवलेंट बॉन्ड के थ्रू। तो मेन हाइड्रोकार्बन की दो टाइप्स होंगी, ओपन चेन और क्लोज चेन। फिर हम जब ओपन पे आएंगे, ओपन की फिर दो टाइप्स होंगी, स्ट्रेट चेन और ब्रांच चेन। स्ट्रेट से मुराद बिल्कुल ऐसे, और ब्रांच इसके से मुराद यानी यहाँ से अगर कोई यहाँ एक और ग्रुप लगा दे तो ये इस तरह जो है ब्रांच चेन बन जाएंगी। और फिर स्ट्रेट चेन और ब्रांच चेन जो है, फिर इसके आगे दो टाइप्स हैं, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड।
सैचुरेटेड की एग्जांपल क्या है? अल्कीन्स, यानी जिसमें कार्बन जो है फुली सेटिस्फाइड हो उसकी वैलेंसी, यानी हर तरफ जो है उसके सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड हो, यानी जिसमें सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड होगा वो हमारा सैचुरेटेड हुआ करेगा। फिर दूसरी टाइप क्या होगी? अनसैचुरेटेड। अनसैचुरेटेड की फिर दो टाइप्स हैं, अल्कीन और अल्काइन। अल्कीन क्या होंगे? जिनके अंदर कार्बन कार्बन में डबल बॉन्ड होगा उसको हम क्या बोलेंगे जी? अल्कीन्स। इसी तरह कार्बन कार्बन के दरमियान में अगर ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड है तो हम उसको क्या बोलेंगे? अल्काइन। इसी तरह क्लोज चेन की भी दो टाइप्स होंगी, साइक्लिक और एरोमेटिक। इनकी डिटेल जो हमारा कल जो हमारा लेक्चर नंबर टू होगा उसके अंदर हम इन तमाम की ओपन चेन यानी डिफाइन और इसकी एग्जांपल्स को डिस्कस करेंगे। What is open chain, close chain and their example, straight chain, branch chain, saturated, unsaturated, alkane, alkene, alkyne, cyclic और एरोमेटिक। इनकी डिटेल कल वाले लेक्चर में होगी इंशाल्लाह। Thank you.